Kolkata Knight Riders को इस साल ipl 2024 में angkrish raghuvanshi के रूप में एक नया सितारा मिला, जिन्होंने अपने डेब्यू मैच में तेज तर्रार अर्धशतक जड़कर टीम को ipl 2024 में बुधवार को दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ 272 रन बनाने में मदद की। 18 वर्षीय युवा बल्लेबाज ने 200 की स्ट्राइक रेट से 27 गेंदों पर 54 रनों की एक धुआंधार पारी खेली। अपनी पारी में उन्होंने 5 चौके और 3 छक्के लगाए। एक आधिकारिक द्वारा ipl की सोशल मीडिया हैंडल पर साझा किए गए एक वीडियो में रघुवंशी ने टीम इंडिया में अपनी महत्वाकांक्षाओं और shahrukh Khan से मिलने के बारे में बात की। एक अभिनेता जिसे वो टीवी पर देखते हुए बड़े हुए हैं। इंटरव्यू में रघुवंशी ने कहा, जाहिर है भारतीय जर्सी पहनो, लेकिन इसे ऐसे पहनो जैसे पहले कभी किसी ने नहीं पहना हो। हर कोई मुझे देखेगा और कहेगा मैं अलग हूं। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ अपने शानदार प्रदर्शन के बारे में बात करते हुए 18 वर्षीय ने अपनी 54 रन की पारी को अपने कोच अभिषेक नायर और अपने साथियों को समर्पित किया। उन्होंने बताया, मैं ये पारी अपने कोच अभिषेक नायर और अपने साथियों और सहयोगी स्टाफ को समर्पित करना चाहूंगा। मैंने उनके साथ रहकर बहुत कुछ सीखा है। अभिषेक सर मेरे साथ बचपन से ही काम कर रहे हैं। ये सब रिवर्स स्वीप और बाकी सब, उन्होंने मुझे बहुत अभ्यास कराया, इसलिए मुख्य व्यक्ति वही है। युवा स्टार ने शाहरुख से मुलाकात के बारे में भी बात की और कहा कि बॉलीवुड अभिनेता शायद पहले उनका नाम नहीं जानते थे, लेकिन अब उन्हें पता है। रघुवंशी को इस एटीट्यूड पर आपका प्रतिक्रिया comments पर लिखिए और वीडियो को लाइक शेयर का साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।